neet 2022 का जो Application form है उसको रिलीज़ किया गया है एनटीए की ओर से और 6 मई तक आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। इस बार काफ़ी बड़े बदलाव किए गए हैं, जैसे कि लेफ्ट थंब इंप्रेशन की जगह इस बार आपको 10 फिंगर्स की कंप्लीट थंब इंप्रेशन आपको देनी पड़ेगी, यानी लेफ्ट और राइट थंब इंप्रेशन प्लस जितने भी फिंगर्स हैं उन सब की थंब इंप्रेशन आपको अपलोड करना पड़ेगा। फोटोग्राफ्स लास्ट ईयर की तरह इस बार भी पोस्ट कार्ड और पासपोर्ट दोनों साइज में आपको अपलोड करना पड़ेगा, लेकिन पहली बार आधार का वेरिफिकेशन एनटीए की ओर से किया जाएगा, यानी आपको अपने आधार की डिटेल देनी पड़ेगी, उसका ऑनलाइन वेरिफिकेशन होगा। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में यानी क्लास टेंथ में और ट्वेल्थ में अगर आधार में डॉक्यूमेंट्स में नेम मैच नहीं कर रहा है, उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, स्टेप बाय स्टेप कैसे Application form को फिल करना है, क्या-क्या डिटेल्स आपको देनी पड़ेगी, डॉक्यूमेंट कौन-कौन से रिक्वायर्ड होंगे, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी रखने हैं, step by step guidance complete detail form fill करने का neet 2022 के एप्लीकेशन का बताएंगे इस छोटे से वीडियो में। आप Medica Wing के साथ बने रहिए। चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि फ्यूचर के अपडेट्स आपको मिलते रहें। गाइस, जो ऑफिशियल वेबसाइट है NEET dot N T A dot N I C dot in, इस वेबसाइट पर जब आप जाएंगे तो यहाँ पर ये नीट की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आपको जो नोटिफिकेशन है, पब्लिक नोटिस का जो सेक्शन है, यहाँ पर जो ऑनलाइन एप्लीकेशन का लिंक है, ऑनलाइन एप्लीकेशन के जो नोटिस है वो मिल जाएगा। इन्फॉर्मेशन बुकलेट आपको यहाँ से डाउनलोड करना है, इन्फॉर्मेशन पे जाएंगे, इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन कहाँ से स्टार्ट करना है, then guys candidate activity यहाँ पर है, registration for NEET-UG 2022, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे एक नया विंडो ओपन होके आएगा और इस विंडो से आपको स्टार्ट करना है। विंडो कुछ इस तरीके से होगा, लेकिन आपको फॉर्म कैसे भरना है, कहाँ पर क्लिक करना है। गाइज ये एप्लीकेशन रेप्लिका है, राइट। यहाँ से मैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ कि 2022 का जो Application form है वो आपको कैसे फिल करना है। न्यू registration पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे then जो डिटेल्स आएंगी, registration यानी जो आप registration करेंगे वो प्लस Application form और उसके बाद फी पेमेंट, यानी तीन टाइप में आपको फॉर्म को फिल करना है, थ्री स्टेप्स में। 2021 में क्या किया गया था कि जो नीट का एप्लीकेशन था एग्जाम से पहले एक बार फिल करना था, एग्जाम हो जाने के बाद दोबारा से कुछ डिटेल्स फिल करनी थी, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। 2022 में जो कंप्लीट एप्लीकेशन है वो आपको एक ही बार में फिल करना है, राइट, और उसके लिए आपको registration करना पड़ेगा। अगर हम फीस की बात करें कि फीस कितनी लगेगी, then guys general के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको सोलह सौ रुपये इस बार पे करना पड़ेगा। जनरल में ईडब्ल्यूएस और OBC NCL non creamy layer के जो स्टूडेंट्स हैं उनको पंद्रह सौ रुपये पे करना पड़ेगा, फिफ्टीन हंड्रेड। एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए ये जो फीस है ये नौ सौ रुपये है। और अगर आप आउटसाइड इंडिया यानी बा-, भारत के बाहर के अगर रहने वाले तो उस केस में जो फीस लगेगी वो आठ हज़ार पाँच सौ रुपये लगेगी, राइट। सो ये फीस थी। और इसके बाद जब आप क्लिक पर, अ, आगे क्लिक करेंगे then उसके बाद एक वार्निंग का पेज आएगा, वहाँ पर आपको I agree करके आगे बढ़ना है। और उसके बाद कुछ डिटेल्स वहाँ पर दी गई है। डिटेल्स में जैसे कि आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रेडी करके रखना है वो सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। यहाँ पर आपको I have downloaded the information bulletin यहाँ पर क्लिक करना है, राइट। और यहाँ पर क्लिक करते ही उसके बाद click here to proceed, click here to proceed करेंगे, आगे की डिटेल्स ओपन होगी। और देन यहाँ पर आपको Registration का जो फर्स्ट स्टेप है, वेरी फर्स्ट स्टेप है, वो आपको यहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा, राइट। यहाँ से जब आप स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले कैंडिडेट्स का नेम, उसके बाद father's name, then mother name, then आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर इंटर करनी है, देन आपका जेंडर, नेशनैलिटी, इंडियन, एनआरआई, पीआईओ या फिर फॉरेन नेशनल है तो उस केस में नेशनैलिटी, और उसके बाद आइडेंटिटी टाइप। आइडेंटिटी टाइप यानी जो आइडेंटिटी में डॉक्यूमेंट्स आप दे रहे हैं वो आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा। सेलेक्ट का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पर पासपोर्ट, वोटर आईडी और उसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस या फिर जो आधार कार्ड है वो आएगा, और उसके बाद आइडेंटिफिकेशन नंबर यहाँ पर पहचान संख्या आपको वो अपलोड करना, यहाँ पर आपको इंटर करना पड़ेगा, राइट। उसके बाद आपको अपना एड्रेस जो कि आपका प्रेजेंट एड्रेस है वो देना पड़ेगा, उसके बाद परमानेंट एड्रेस है वो फिल करना पड़ेगा। प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस अगर आपका सेम है तो फिर आप यहाँ पर सेम एज प्रेजेंट एड्रेस पे क्लिक कर सकते हैं, वो जो कंप्लीट डिटेल है ऑटोमेटिकली यहाँ से फिल हो जाएगी। उसके बाद आपको अपना पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड के लिए गाइस ध्यान रखिएगा, एक कैपिटल लेटर इंग्लिश का और उसके बाद स्मॉल लेटर प्लस नंबर्स और जो सिंबल होते हैं लाइक एट या फिर हैश या फिर डॉलर, ये जो सिंबल होते हैं ये आप यूज़ करिए ताकि आपका जो पासवर्ड है वो स्ट्रांग रहेगा। और उसके बाद जो सिक्योरिटी पिन है वो जो यहाँ पर सिक्योरिटी पिन शो हो रहा है इसको आपको इंटर करना है, सबमिट करना है। सबमिट करते ही जो नेक्स्ट पेज ओपन होके आएगा देन वो पेज गाइज कुछ इस तरीके से होगा। एक्टिविटीज़ में Registration आपका कंप्लीट हो चुका है, Application form आपको भरना है और उसके बाद फ़ी पेमेंट करना है, राइट। Application form का जो टैब है वहाँ पर जब आप डिटेल में आगे भरेंगे देन आपको वहीं पर डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने पड़ेंगे। इसके बाद जब ये पेज आ जाएगा यहाँ पर आपको कंप्लीट Application form पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही देन ये जो पेज है आपका कुछ इस तरीके से ओपन होके आएगा। कॉन्टैक्ट डिटेल आप पहले से भर चुके हैं, यहाँ पर कंप्लीटेड लिख के आएगा। जो जो कॉलम आप कंप्लीट करते जाएंगे वो यहाँ पर कंप्लीटेड दिखाएगा, जो नहीं करेंगे वो वहाँ पर इनकम्प्लीट दिखाएगा, राइट। पर्सनल डिटेल आपको भरना है, आधार की डिटेल भरनी है, apply for and exam centre details यानी जो एग्जाम सेंटर डिटेल्स हैं वो आपको भरना है, राइट। ये कई सारी डिटेल्स यहाँ पर आपको फिल करने पड़ेंगे। क्वालिफिकेशन डिटेल आपको इसी टाइम पर भरना है। एडिशनल डिटेल जो मांगा गया है, नीट आपने पहले एग्जामिनेशन दिया है नहीं दिया है, अगर दिया है तो फिर उसकी डिटेल, राइट। और उसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड और फाइनल सबमिट यहाँ पर आपको करना पड़ेगा, राइट। आगे बढ़ते हैं कि आगे आपको कैसे फर्दर प्रोसीड करना है। देन गाइज यहाँ पर पर्सनल डिटेल में आपको जो आपके पर्सनल डिटेल्स हैं वो आपको फिल करना पड़ेगा और उसमें कैंडिडेट्स का नेम और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, ये कैंडिडेट का नेम ऑलरेडी जो आपने पहले फिल किया है वो वहाँ से ले लेगा, राइट। और जो भी आपने डिटेल्स पहले Registration के टाइम पे दिए वो कंप्लीट डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। और उसके बाद दो तीन इन्फॉर्मेशन जो आपसे मांगी जाएगी, राइट, वो है आपका जो प्लेस ऑफ रेजिडेंस है वो कौन सा है, अगर डायबिटिक आप हैं या नहीं है तो उसकी detail, annual family income, minority से अगर आप बिलोंग करते हैं, ठीक है, या नहीं, या फिर किस कंट्री से आप बिलोंग करते हैं, तो रेजिडेंस जो कंट्री ऑफ रेजिडेंस है वो आपको देना पड़ेगा। नॉर्मली इंडिया अगर आप हैं तो फिर आपको इंडिया ही भरना है, राइट। फॉरेन नेशनल के लिए दूसरे के दूसरी जो कंट्री है वहाँ का डिटेल उनको देना पड़ेगा। और उसके बाद do you intend to wear customary dress contrary to the dress code while appearing in NEET UG 2022, यहाँ पर आपको नॉर्मली नो करना है, लेकिन कुछ लोग जो कस्टमरी ड्रेस पहन के जाना चाहते हैं वो गाइडलाइन दी गई है इन्फॉर्मेशन बुकलेट में, तो उस हिसाब से ही आप येस कीजिएगा, राइट। और उसके बाद अगर आप प्रिपरेशन कर रहे थे नीट का तो फिर जो प्रिपरेशन थी वो आप कैसे कर रहे थे वो आपको डिटेल देनी पड़ेगी। उसके बाद सिक्योरिटी पिन इंटर करने के बाद नेक्स्ट पेज पे सेव एंड नेक्स्ट आपको करना है, ओके। आधार की जो डिटेल है वो आपको यहाँ पर इंटर करना पड़ेगा। अगर आपके पास आधार है तो फिर आपको यहाँ पर येस करना है, राइट। येस करते ही उसके बाद आपका जो आधार का नंबर है वो आपसे मांगा जाएगा। और यहाँ पर एक चीज़ आपको क्लिक करना है, I voluntary agree to share my Aadhaar number and I am aware that it will be use to establish my identity for the national eligibility cum entrance test undergraduate 2022 examination by matching my personal identification details available in Aadhaar records of UIDAI। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, राइट। और उसके बाद कई सारे स्टूडेंट्स हो गए जिनके कि आधार में जो नेम है और जो डॉक्यूमेंट में नेम है, लाइक जो टेंथ का सर्टिफिकेट है, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, मार्कशीट है, वहाँ पर चेंजेस होंगे, यानी वो सेम नहीं है। उस केस में क्या है कि आपको यहाँ पर एक दो बार क्लिक करके इसको सबमिट एंड नेक्स्ट करना है। अगर ये नहीं लेता है उस केस में आधार कार्ड पर मेरी जानकारी वह नहीं है जो आवेदन पत्र में दर्ज की गई, यानी डॉक्यूमेंट के हिसाब से अगर आपके आधार पे नाम मिसमैच है तो उस केस में आप यहाँ पर क्लिक करके आगे प्रोसीड कर सकते हैं। यहाँ पर I confirm that I have read and understood, ये जो टैब है यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा, टिक करना पड़ेगा और उसके बाद सबमिट एंड नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, राइट। उसके बाद कैसे आपको Apply करना है उसका जो माध्यम है, राइट, यानी क्वेश्चन पेपर का जो मीडियम वो आपको इंटर करना है। गाइस अगर आप इंग्लिश चूज़ करेंगे देन उस केस में सिर्फ इंग्लिश का ही पेपर आएगा, यानी इंग्लिश फॉर्मेट में आपके पास पेपर आएगा। लेकिन अगर आप कोई एक और लैंग्वेज, क्योंकि थर्टीन लैंग्वेजेस में नीट का एग्जामिनेशन इस बार होगा, सो अगर आप हिंदी चूज़ करेंगे देन आपके पास बाईलैंग्वेज यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों का मिक्स पेपर आएगा। अगर आप बंगाली चूज़ करते हैं देन आपको इंग्लिश और बंगाली आएगी। अगर आप उर्दू चूज़ करते हैं तो उर्दू और इंग्लिश आएगी। लेकिन अगर आप सिर्फ इंग्लिश पर क्लिक करेंगे देन आपके पास जो पेपर आएगा वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में आएगा, उसका हिंदी वर्जन नहीं आएगा, राइट। उसके बाद जो एग्जामिनेशन सेंटर आप चूज़ करना चाहते हैं सिटी, वो आपको यहाँ पर फिल करना है, राइट। उसके बाद फादर का ऑक्यूपेशन क्या है और उसके बाद फादर का क्वालिफिकेशन क्या है, मदर ऑक्यूपेशन, मदर की क्वालिफिकेशन, और उसके बाद सिक्योरिटी पिन इंटर करने के बाद आपको आगे प्रोसीड करना है।
यहाँ पर जो टेंथ और इक्विवेलेंट क्वालिफाइंग डिटेल्स है, यानी क्लास टेंथ की डिटेल्स, वो आपको यहाँ पर इंटर करना है, राइट। ये सारी डिटेल्स भर जाने के बाद और उसके बाद क्लास इलेवेंथ की जो डिटेल्स हैं वो आपको यहाँ पर फिल करना है। लेकिन अगर कई सारे स्टूडेंट्स हो गए जिनके पास क्लास इलेवन की डिटेल अवेलेबल नहीं है तो उस केस में यहाँ पर आपको कोई भी कॉलम सेलेक्ट नहीं करना है, राइट, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। लेकिन जिनके पास कंप्लीट डिटेल है इलेवेंथ की वो आपको यहाँ पर फिल करना है। और ट्वेल्थ की जो डिटेल है, अगर आप पास स्टेटस अभी आपने पास नहीं किया है तो फिर यहाँ पर बाकी की सारी डिटेल्स आपको भरने की कोई ज़रूरत नहीं है, यानी अपीयरिंग ईयर करके आप इसको आगे बढ़ सकते हैं, राइट। और उसके बाद सिक्योरिटी पिन एक बार फिर से आपको इंटर करना पड़ेगा। हर बार जितनी बार आप सिक्योरिटी पिन इंटर करेंगे वहाँ पर कई बार आप चेक जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि कई सारी डिटेल्स हैं जो कि इस बार एडिट का मौका एनटीए नहीं देगी, जैसे कि हर साल देती थी। लेकिन हाँ, कई बार होता क्या है कि कई बार जो स्टूडेंट्स हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स वो एनटीए को रिक्वेस्ट करते हैं, तो कई बार कुछ फील्ड को एडिट करने का ऑप्शन एनटीए की ओर से दे दिया जाता है। कोई भी ऐसा नोटिफिकेशन एडिट करने का एप्लीकेशन का जब भी एनटीए की ओर से आएगा, Medica Wing की ओर से उसको अपडेट किया जाएगा। गाइस, आप Medica Wing के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि फ्यूचर के जो अपडेट्स हैं वो आपको नॉन स्टॉप मिलते रहेंगे, राइट। जो एडिशनल डिटेल्स हैं, एडिशनल डिटेल में आपने नीट का एग्जामिनेशन दिया था, अगर हाँ तो फिर कब दिया था, राइट। और उसके बाद प्लेस ऑफ बर्थ कौन सी है, कहाँ पे है आपकी वो, और उसके बाद डिस्ट्रिक्ट और जो राज्य है यानी स्टेट वो कौन सा है, और उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट, यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करने की जब हम बात करते हैं, पासपोर्ट साइज़ की जो फोटोग्राफ है 80% आपका जो फेस है वो फोटोग्राफ में मैक्सिमम 80% विजिबल होना चाहिए, यानी आपका फेस बाकी के 20% में बाकी का जो एरिया है वो होना चाहिए, राइट। और इसके अलावा इस बार लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन की जगह left and right hands fingers and thumb impression दोनों मांगा गया है। ये आपको किस फॉर्मेट में आपको फिल करना है वो हम अभी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। सिग्नेचर आपको स्कैन करके रखना है, वो डालना पड़ेगा। और इसके अलावा पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ वो आपको स्कैन करके रखना है, उसको आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। जो भी पीडब्ल्यूडी के स्टूडेंट्स हैं, अगर उनके पास पीडब्ल्यूडी का सर्टिफिकेट है तो फिर वो आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट पिछली बार 2021 में क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करने के लिए कहा गया था ब्रोशर में, लेकिन Application form में ये अवेलेबल नहीं था। और जो नीट का एग्जाम हो गया था उसके बाद भी ये कहा जा रहा था कि इसको अपलोड करना पड़ेगा, लेकिन फाइनली इसको अपलोड नहीं करना पड़ा था। लेकिन इस बार क्लास टेंथ का जो सर्टिफिकेट है वो आपको अपलोड करना पड़ेगा। और यहाँ पर इसके लिए चूज फाइल का ऑप्शन है, राइट। ये सारे डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने पड़ेंगे। ये डॉक्यूमेंट जब आप अपलोड कर देंगे तो उसके बाद जो व्यू फॉर्म है वो आपका कुछ इस तरीके से आएगा। जो भी आपने डिटेल भरी है वो सारी डिटेल्स आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। और फाइनल में आपको यहाँ से फाइनल सबमिट करना है। जो लेफ्ट एंड राइट हैंड जो थंब इंप्रेशन है गाइज, उसकी अगर हम बात करें देन आप ये एक बात का ध्यान रखिएगा कि कुछ इस तरीके से आपको अपने जो थंब इंप्रेशन है वो आपको कि एक पेपर पर आपको लेना है और उसके बाद उसको स्कैन करना है। स्कैन करने के बाद उसको अपलोड करना है। बेहतर यही होगा कि पेन या जो डॉट पेन आप यूज़ करते हैं उसकी जगह जो स्टैम्प पैड होता है उसका यूज़ कीजिए, ताकि आपका जो फिंगर प्रिंट है, राइट, डिफरेंट फिंगर्स का और थंब का इंप्रेशन है वो अच्छे से पेपर पर आ सके और उसके बाद उसको स्कैन करके आप अपलोड कर सकते हैं। जो सिग्नेचर है, सिग्नेचर कुछ इस तरीके से, जो भी आप सिग्नेचर करते हैं वह आपको सिग्नेचर करके उसको स्कैन करना पड़ेगा, स्कैन करके आप अपलोड कर सकते हैं। फोटोग्राफ्स की हम बात करें, फोटोग्राफ्स आपका जो 80% आपका फेस है जो पूरे फोटोग्राफ में वो विजिबल होना चाहिए, राइट, और वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। कलर्ड अगर बैकग्राउंड है तो उसके अवॉइड कीजिए, राइट, हालांकि एप्लीकेशन रिजेक्ट नहीं होता लेकिन अवॉइड कीजिए, जो बोला गया है एनटीए की ओर से उसी के हिसाब से फोटोग्राफ्स को अपलोड कीजिए। और उसके बाद चेकलिस्ट में आपको ये जो चेकलिस्ट है इनमें आपको टिक करना पड़ेगा और टिक करने के बाद जब सारी डिटेल्स आपकी फिल हो जाएंगी देन आपको फाइनली पेमेंट के ऑप्शन पे जाना है और पेमेंट के ऑप्शन पर जब आप जाएंगे देन गाइज यहाँ पर जब आप फाइनली आगे बढ़ेंगे देन आप एडिट एप्लीकेशन का जो ऑप्शन है आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं अगर कोई मिस्टेक आपसे हुई है तो। और उसके बाद आपको जो आपका रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस है, ध्यान रखिए कि ईमेल एड्रेस आपको इंटर करना पड़ेगा, वैलिड ईमेल एड्रेस रखिएगा क्योंकि एनटीए इस बार कई सारे डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आपका कंफर्मेशन पेज है और उसके अलावा जो आपका रिजल्ट है, ये सारी चीज़ें आपके ओएमआर शीट, राइट, या फिर उसके बाद जो स्कैन कॉपी ओएमआर शीट की होती है वो वो सभी कुछ आपके ईमेल एड्रेस पर एनटीए भेजेगी in future, right. So email address को वेरीफाई जरूर कीजिए, ओटीपी आएगा, ऐसे वेरीफाई होगा, वेरीफाई करने का ऑप्शन वहां पर आएगा, राइट, और जो फ़ोन नंबर है उसको जरूर वेरीफाई कीजिए और उसके बाद प्रोसीड फॉर फाइनल पेमेंट का ऑप्शन आएगा और फाइनल पेमेंट के ऑप्शन पर जाकर आप कंप्लीट पेमेंट कर सकते हैं, debit card, net banking, right, UPI या फिर आपका क्रेडिट कार्ड, किसी भी फॉर्मेट से आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। आप पेमेंट प्रोसीड फॉर पेमेंट करेंगे, उसके बाद आपका जो Application form है वो पूरी तरीके से सबमिट हो जाएगा और उसके बाद जब एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा देन आप लॉगिन करके आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। खैर वो आएगा, एडमिट कार्ड की जो डेट है वो रिलीज़ की जाएगी एनटीए की ओर से। जो भी डिटेल्स हैं एनटीए की ओर से, जैसे नोटिफिकेशन आएगा वो Medica Wing की ओर से अपलोड किया जाएगा। और इसके साथ साथ इस बार जो कई सारे चेंजेस आए हैं, जैसे कि पेपर जो है इस बार जो टाइमिंग है वो थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट, राइट, ये आपको मिलेगा, यानी टोटल 200 मिनट टाइम मिलेगा, राइट। जाहिर सी बात है कि कट ऑफ ऊपर जाने वाला है। क्या होगा, पेपर का लेवल कैसे होगा, राइट, सिलेबस क्या है, टोटल टाइम क्या है, टोटल क्वेश्चन, हालांकि 180 क्वेश्चन ही आपको सॉल्व करने हैं, 200 क्वेश्चन होंगे, लेकिन पढ़ने के लिए आपको कंप्लीट टाइम मिलेगा 200 मिनट का, राइट, यानी 3 घंटे 20 मिनट का ये पेपर होगा। नेक्स्ट के वीडियोस में बाकी की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। NEET 22 के एग्जामिनेशन के बारे में। आप Medica Wing के साथ बने रहिए। चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि फ्यूचर के अपडेट्स आपको नॉन स्टॉप मिलते रहें। Thank you for watching Medica Wing, thanks a lot.